Hello friends, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में बहुत ही खास सिम्टम्स बताने जा रही हूँ गर्भ में लड़का होने के। ये जितने भी सिम्टम्स बता रही हूँ बहुत ज़्यादा प्रचलित है और काफ़ी ज़्यादा ये सही भी साबित होते हैं। और ये जितने भी सिम्टम्स हैं ज़्यादातर आपको नवे महीने में ही देखने को मिलते हैं। तो नवे महीने में कौन कौन से वो सिम्टम्स हैं जो बेबी बॉय होने के संकेत देते हैं, तो वही आज के वीडियो में बताने जा रही हूँ। तो जानने के लिए वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन क्लिक करके ऑल पर दबाना बिल्कुल ना भूलें, ताकि मैं कोई भी वीडियो डालूं उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो बिना देर किए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और जानते हैं पहले लक्षण के बारे में। तो सबसे पहला लक्षण महिला में नज़र आता है कि अगर प्रेगनेंसी के नौवें महीने में उनके पेट के निचले हिस्से में बहुत ज़्यादा उनको भार महसूस होने लगता है, ऐसा लगता है जैसे सारा भार पेट के निचले हिस्से में ही आ गया है और चलने में, उठने बैठने में उनको बहुत ज़्यादा तकलीफ हो रही है नौवें महीने में, तो ऐसा माना जाता है कि गर्भ में लड़का पल रहा है। और पेट का ऊपरी हिस्सा बिल्कुल खाली हो जाता है, दोनों तरफ से पेट बिल्कुल खाली खाली सा लगता है, सिर्फ सारा भार नीचे रहता है, तो ये लड़का होने के संकेत माने जाते हैं। नेक्स्ट सिम्टम है कि अगर महिला को नाभि में बहुत ज़्यादा खिंचाव महसूस होने लग जाते हैं आठवें नौवें महीने में और पेट के निचले हिस्से में भी बहुत ज़्यादा खिंचाव महसूस होते हैं, नाभि में और पेट के निचले हिस्से में बहुत ज़्यादा उनको दर्द महसूस होना स्टार्ट हो जाता है प्रेगनेंसी के नौवें महीने में, तो ये लड़का होने के बहुत ही सटीक लक्षण माने जाते हैं। नेक्स्ट सिम्टम है कि जब आपने बेबी बॉय कंसीव किया होता है तो आठवें नौवें महीने में महिला के यूरिन का कलर बहुत ज़्यादा डार्क येलो कलर का हो जाता है, जबकि बेबी गर्ल होने के टाइम पर यूरिन का कलर वाइट या फिर हल्का गुलाबी कलर का नज़र आता है। तो अगर आपके यूरिन का कलर बहुत ज़्यादा डार्क येलो कलर का नज़र आता है तो ऐसे में आप अनुमान लगा सकते हैं कि आपके गर्भ में एक लड़का पल रहा है। नेक्स्ट सिम्टम है कि अगर प्रेगनेंसी के आठवें नौवें महीने में महिला का पेट बहुत ज़्यादा कड़क हो जाता है तो ऐसे में माना जाता है कि गर्भ में एक लड़का पल रहा है। नेक्स्ट सिम्टम है कि अगर प्रेगनेंसी के आठवें नौवें महीने में महिला को बहुत ज़्यादा वाइट डिस्चार्ज हो रहे हैं और उनमें से लाल धारियाँ निकल रही हैं, यानी कि उनको हल्की सी भी अगर ब्लड स्पॉटिंग होती है नौवें महीने में, तो ऐसा माना जाता है कि उनके गर्भ में हंड्रेड परसेंट एक लड़का ही पल रहा है। नेक्स्ट सिम्टम है कि अगर प्रेगनेंसी के नौवें महीने में महिला को बच्चे की जो मूवमेंट है बहुत कम महसूस होती है तो ऐसे में माना जाता है कि गर्भ में एक लड़का पल रहा है, क्योंकि लड़के जो होते हैं बहुत जल्दी हेड डाउन पोजीशन में आ जाते हैं, अपना पोजीशन बना लेते हैं और उसके बाद वो हलचल करना कम कर देते हैं नौवें महीने में। तो अगर नौवें महीने में आपके बच्चे ने मूवमेंट कम कर दी है तो इससे आप अनुमान लगा सकते हैं कि आपके गर्भ में एक लड़का पल रहा है। नेक्स्ट सिम्टम है कि अगर ड्यू डेट से पहले महिला को अगर दर्द स्टार्ट हो जाता है, लेबर पेन आते हैं, तो ऐसे में माना जाता है कि उनके गर्भ में एक लड़का पल रहा है, क्योंकि लड़के जो होते हैं वो ड्यू डेट से पहले आने की कोशिश करते हैं, जबकि लड़कियां जो होती हैं वो बिल्कुल सही टाइम पर ही होती हैं। तो ये सारे लक्षण अगर महिला में नज़र आते हैं तो इससे काफ़ी हद तक अनुमान लगाया जा सकता है कि गर्भ में एक लड़का पल रहा है। लेकिन फ्रेंड्स, वीडियो बनाने का उद्देश्य लड़का लड़की में भेदभाव करना नहीं है, बस आपके मन की उत्सुकता को दूर करने के लिए बनाया गया है। तो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मिलूंगी ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।